दिल्ली में विधान सवाचुनाव करीब हैं ऐसे में दिल्ली की सियासत जो है और भी ज़्यादा तेज होती है रहे हैं बातशीत करने के लिए मरसा जोड़ने हैं करावल नगर से आपके उमीदवार दुरगेस पाठक जी सर किस तरीके से देखते हैं इस बार के विधान सवाचुनावों को आप क्या लग रहा है किस तरीके से रहने वाली जीत पिछले पान साल में अरविंद केजरिवाल जी को दिल्ली की जंता ने बहुत हिस्टॉरिक मेंडेट दिया था और आज मैं कहीं भी गली में जाता हूँ लोग कोई ना कोई एक काम बताते हैं जिससे वो बहुत खुस हैं कोई सडक से खुस है कोई सीवर लाइन से खुस है कोई पानी से खुस है कोई बिजली से खुस है कोई अस्पिताल से खुस है कोई स्कूल से खुस है और पहली बार एक ऐसी सरकार आई है जिसकी पाम साल के पाद है यह आप बोड मांगने जा रहे हो तो लोग आपको घर पे बिठाते हैं पानी पिलाते हैं चाय पिलाते हैं तो एक तरीके सी तो उत्सा का मौसम है और बहुत अच्छा चुनाओ चल रहा है पानी पादे है जेसी कि करावन लगर ही आ रहे थे तो हमने रस्ते में पिलाते हैं और बाकि जो नीत वेष्ट और मास्टर सत्वाल की वो नहीं बन रही है तो यह एक्चुली उनकी दिक्कत के कारण बाकि जहां पर भी दिल्ली सरकार की सारी रोड है वो सारी बन रही है कुछ 15-20 परसेंट गलियां भी बेहागी है जो नहीं बन पा रही है उनके पर भी काम चला है अगले तीन से चार महिने में सारी गलियां ठीक हो जाएंगी जी सर जिस प्रकार से केजरिवाल जी सिक्षा विवस्ता को लेकर दावा ठोकते हैं वहीं बीजेपी उनके ओपर आरोप लगाती है कि स्कूल के कमरे बनवाए गए हैं लेकिन स्कूलों की संख्या नहीं बढ़ाएगी इस पर आप क्या कहना चाहिए 22,000 कमरे बनवाएं 22,000 कमरे का क्या मतलब होता कितने स्कूल हो गए कई सारे स्कूल बनवाए थोड़ी सी जमीन की दिक्कत होती है लेकिन देखो इन सब चीजों का कोई मतलब नहीं है आज प्राइवेट स्कूलों से 10% जादा सरकारी स्कूलों की रिजल्ट आ रहे हैं आप सरकारी स्कूल टूट रहे हैं उनको बनाया जा रहा है उसकी वीडियो दिखा रहे हैं कि यह सरकारी स्कूलों तो बीजेग बास कोई मुद्दा है नहीं जूट बोलते रहते हैं सुबसले के साम तक बस सर जामिया में जिस प्रकार से कल घटना हुई इस घटना को आप किस प्रकार से देखते हैं किसी भी एक सब्वे समाज के अंदर वाइलेंस जैसी चीज नहीं होनी चाहिए बहुत गलत है और एक सब्वे नागरिक होने नाते हिंदुस्तान की सम्विधान में अपना विश् सब्वास रखने में इस घटना की कड़ी निंदा करता हूं और जो भी अपराधी है जिसने भी यह किया है उसके उपर सक्थ सक्तकारवाई होनी चाहिए सर क्या लगता है इसमें कुछ सियासत है सियासत भी हो सकती है अब यह तो पुलिस जाच करेगी मैं ऐसे कुछ भी अन्नेसेसरी ना करो लेकिन ऐसा लग रहा है कि बीजेपी हार के डर से बिलकुल घबडाई होई है और वो प्लान कर रही कि दंगे हो आपस में लोग लड़ अगनेरे वाले हैं और क्या-क्या काम जनता को मिलने वाले हैं हमने पहले भी कहा बहुत सारे जो पिछले 5 सालों में जो प्रोजेक्ट शुरु किये जैसे सीवर लाइन पढ़वाने के प्रोजेक्ट कर रहे हैं उसमें 10-15 परसेंट दिली बच्छी होई है जहां पर सीवर मारसर लगाएंगे जिसके जिम्मेदारी होगी कि उस महले की देखवाल करेंगे दिल्ली को सुक्ष बनाएंगे दिल्ली को साप बनाएंगे बढ़िया बनाएंगे तो यह सारी की सारी चीज़े एक दिल्ली को वर्ल्ड क्लास सिटी बनाने के उपर काम करेंगे बहुत बहुत बस्टे करें